जैश्री महाकाल जैश्री महाकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फेल से आपका बहुत स्वागत यृव आपका बहुत अवार है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से अभे जुड़े हैं तो पलीज मैं आपसे एक चोटा सा निवेजन करना चाहता हूं आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और चैनल से जूड़ जाएगेगा तो अगर आपको उसे बात करना है तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपोटमेंट लिकर बात उसे कर सकते हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि बह बहुत बड़ा मेजर प्रश्ण मेरे सामने कहीं बाहर पूछे जाता और यह बहुत बड़ी बात हैं तो आज इस वीडियो को पूरा आप देखें क्योंकि आप अगर बहुत दिलों से कोई यह आपका कोई परीचित भी परिशान है तब भी आप उन्हें यह बात जरूर ब अपर यह एक ही उस पूरा एक्शों स्वेर में स्टरुगल कर रहें बहुत कोशिश हैं करें बहुत रियतुने करें यह लेकिन हमें सबसे पहली बात है कि भूछJon में बीते दिनों में कोई हमारे साथ गटना हुई है जिस गटना से हम बहुत ज़्यादा आहातित या दुखी है तो उन जितनी भी यादे या जितनी भी बाते उन्हें आप भूलने की कोशिश करें और आगे बढ़ने की कोशिश करें युणकि पहली और मुख्य बाद एक टो बात कर बार आते हैं कि जो पीछह हुई गयी कोई दर्दना गटना यह हाजशा उसे मुखर बाहर नहीं निकलते चाहे कितनी भी उनी marshmallow कर गहाँ तो पहली और मुख्य बात है कि वर्त्मान सात्ति के सात्य है और सत्य के सात्य हुम है चाहिए इसलिए जो भी पूरानी कोई एसी घटना जो हमें उनसे बाहर नहीं निकाल देना चाहिए उससे आप बाहर निकले दूसरा पॉइंट है कि हम अपने अंदर जो एक negativity इतने सालों से जो भर गया हम बहुत negative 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 thought process होता है हमारे मन में चितने भी ख्याले वो नेगिटिव आता है हम कोशिच भी करते हैं positive होने के लिकिन नहीं हो पाते हैं तो सबसे पहले अपने अंदर जो positivity और सकारत्मक्ता को आप जीवित करें, फिर से उसका सरजन करें और फिर से आप उस और डायवर्ड हों क्योंकि सकारत्मक की एक मातर ऐसी उर्जा है जो आपको जीवन में उचाईयों की उले जा सकती है क्योंकि अब होता है कि हम पूरे negative way में रह रहे हैं और हमें सब कुछ चीज़ें नकारत्मकी दिखती हैं सब कुछ चीजें नकारत्मकी होती रहती हैं इस तरह का एक बहुत बड़ा जाल है इस जाल को काटने का एक ही सबसे main और main चीज़ें अपने mind setup को अपने विचार को अपने जितनी भी चीज़ें इस जीवन में उन्हें positive कर लें उन्हें सकारत्मक आपको करना ही होगा उसके लिए आप बहुत जादा यतन करें जो खराब भी हो रहा है उस पर ध्यान ना दे जो खराब तो सभी हो रहा है क्योंकि खराब की वज़े से तो हम यहां तक आए उसमें जो जो चीजे positive अच्छी है उस पर focus करें और निखले क्योंकि जब positivity आपके साथ 80 हो जाएगी बहुत सारी तो आप automatically इन सब चीजों से ब बहुत बड़ी उर्जा है और वो इतनी बड़ी उर्जा है कि आपको अंदर से आत्म विस्वास देगी आपको अलग फील देगी और आप बहुत जल उससे भाहरा सकते हैं तीसरी और मुख्य बात होती है कि हमारे घर में जो भी अनावश्यक्त चीजे हैं जिनका हो जाती है तो यह चार चीजे हैं इनको करने से पहले स्टेज पर आपको फाइदा होगा इस पर मैं दूसरी वीडियो लेकर आऊंगा तब तक कि लिए आप वीडियो को लाइक करें शेर करें जैश्री महाकार